जब हम दो चार आदमी चंदा लेकर चले, दो चार आदमी वही गुमटी पे घेर लिया मुझे। तो चंदा नहीं लेना है तुम्हें, ऐसे करना है, वैसे करना है। हम लोग लौट के आ गए।
भोजपुरी में एक कहावत है कि आपन हारल और मेहरी से मारल लोग कही भी त केकरा से कही।
ये हरिहरपुर भूसाव है।
वार्ड नंबर कितना है?
बारह।
कितने दिनों से पानी नहीं आ रहा है?
एक महीना से।
हाँ, हम गुस्सा में बोलतानी हमरा पानी के काम नहीं हमार नाम काट दिहिलो जा।
नहीं आ रहा है?
नहीं वार्ड में तो पानी नहीं आ रहा है। हाँ कंप्लेन तो बहुत हुआ है बहुत बार।
हमारे वार्ड में अभी तो हमें कार्यभार कोई मिला नहीं है। पंचायत में तो अभी कोई सचिव का चुनाव नहीं हुआ, वार्ड सचिव का।
कौन सा वार्ड है ये?
बारह नंबर
क्या नाम है आपका?
दूधनाथ कुंवर।
और यहाँ की जो नल जल की स्थिति है क्या है आपके वार्ड में?
बहुत ख़राब है पानी कहाँ आ रहा है?
परेशानी त बढ़ले बा बाकी कल ना रही त खैको ना होई त नहइबो ना करी लोग।
हर घर नल का जल बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के द्वारा चलाई गई एक महत्वाकांक्षी योजना है। आपको बता दें कि 2015 में इस योजना की घोषणा हुई तथा 2016 में यह योजना लागू किया गया पाँच वर्षों के लिए। जानकारी के लिए आपको यह भी बता दें कि सरकारी आंकड़ों के अनुसार अगर यह देखा जाए तो 2021 में यह योजना पूरी तरह समाप्त हो चुकी है। अब सवाल यहाँ यह उठता है कि यह योजना का लाभ उन लाभुकों के बीच मिल रहा है कि नहीं, यह देखने वाली बात होगी। अभी इस बात का जायजा लेने के लिए हम पहुँच चुके हैं छपरा जिले के बनियापुर प्रखंड के भूसाव पंचायत के हरिहरपुर गांव के वार्ड नंबर 12 में, और यहाँ पर हमारे साथ कुछ ग्रामीण भी हैं जिन लोगों से हम जानकारी लेंगे और यह जानने की कोशिश करेंगे, बातचीत करेंगे, उन लोगों से जानेंगे कि उन लोगों के वार्ड में जो नल जल की स्थिति है क्या है। अजय, आपके वार्ड में पानी आ रहा है? पानी आ रहा है?
पानी कहाँ आ रहा है हमारे वार्ड पे?
कौन सा वार्ड है, कौन सा गांव है ये?
ये हरिहरपुर गाँव है, बारह नंबर वार्ड है।
कितने दिनों से पानी नहीं आ रहा है?
पानी दस दिन से नहीं आ रहा है।
परेशानी क्या हो रही है?
परेशानी हो गया है जो उसका पंप खराब है।
क्या दिक्कत है, क्या परेशानी आ रही है? आपके वार्ड में पानी आ रहा है?
नहीं वार्ड में तो पानी नहीं आ रहा है।
कितने दिनों से नहीं आ रहा है?
यही पंद्रह बीस दिन से पानी नहीं आ रहा है।
कौन सा वार्ड है, कौन सा गांव है?
वार्ड बारह नंबर वार्ड है हरिहरपुर गाँव है। यहाँ कुछ पंप में जो भी प्रॉब्लम आई है अब हमसे तो बाहर है। हम
लोग अपने वार्ड सदस्य से कंप्लेन किए इस बात के लिए?
हाँ कंप्लेन तो बहुत हुआ है बहुत बार हुआ है।
चलिए अभी हमारे साथ हाँ, इस वार्ड के वार्ड सदस्य भी मौजूद हैं, उन, उनसे हम जानकारी लेते हैं। क्या परेशानी है, यहाँ पानी क्यों नहीं आ रहा है आपके वार्ड में?
और पानी आ रहा है हमारे वार्ड में अभी तो हमें कार्यभार कोई मिला नहीं है। और पहले वाले वार्ड जो है उनके पापा चला रहे हैं। एक बार ख़राब हुआ था, ये चंदा से बना था। दूसरी बार हम बोले हैं ये चंदा लगाओ, फिर होगा सो देखा जाएगा।
और देंगे तो बनेगा, नहीं तो सरकार कोई मदद करेगा या हमें कार्यभार मिलेगा तो फिर हम कंप्लेन करेंगे।
आप
नहीं, अभी तो हमें कार्यभार नहीं मिला है तो हम कैसे मांगे? वो पहले जो चलाते हैं वही ना मांगेंगे पहले।
कितना दिन हो गया चुनाव का?
चुनाव का हो गया, नवंबर में होता, अक्टूबर नवंबर में पाँच छः महीना हो गया।
मतलब छः सात महीना हो गया।
हाँ हो गया।
आ, क्या कार्यभार नहीं मिला है आपको?
अभी हमारे वार्ड में तो पंचायत में तो अभी कोई सचिव का चुनाव नहीं हुआ, वार्ड के सचिव का।
तो आप लोग इसकी शिक, आप शिकायत किए हैं इसका किसी से?
मुखिया जी से बोले थे,
और क्या क्या बोले मुखिया जी?
बोली जो देखते हैं कब तक होता है।
देखते हैं।
हाँ।
इसके बाद आप प्रखंड विकास पदाधिकारी के पास गए?
नहीं, हम तो नहीं गए हैं।
नहीं गए थे। तो देखिए, अभी तक इस वार्ड में तो वार्ड सचिव का ही चुनाव नहीं हुआ है और पंचायती चुनाव का लगभग छः सात महीना होने जा रहा है, लेकिन अभी तक वार्ड सचिव का कोई चुनाव नहीं हुआ है। आप लोग सरकार से क्या मांग कर रहे हैं? चापाकल का जो दूषित पानी है वो नहीं पीना है, तो ऐसे में आप सरकार से क्या मांग करिएगा?
सरकार से हम मांग यही करते हैं जो कोई हमें आगे मिले, समझौता जनता को समझा दे, जो तीस रुपया मिले चाहे जो भी मिले, हम वसूल सकते हैं या वार्ड वसूल सकते हैं। हम पिछले बार हम छः हज़ार रुपया हम की जनता से लिए हैं, जनता से लेकर हम बनवाए थे, लेकिन फिर क्या उसमें प्रॉब्लम है, इसलिए हम इसको ढील दिए हैं।
तो देखिए
जन, जनता पानी की मांग कर रहा है, ऐसा बात नहीं है कोई, सब लोग तो पानी मांग रहे हैं।
लेकिन पैसे कोई देने पर राज़ी नहीं है।
देखिए आपको उस तरह चंदा लेके नहीं करना है, आपको करना ये है कि महीना में हर एक घर से तीस रुपये लेना है, तो आप उस तरह करिए और लोगों से मांगिए। और जो लोग नहीं दे रहे हैं आपको, आपके पास उतना है हक कि आप उन उनका कनेक्शन नल जल वाला काट सकते हैं।
जब हम दो चार आदमी चंदा लेकर चले, दो चार आदमी वही गुमटी पे घेर लिया मुझे, तो चंदा नहीं लेना है तुम्हें, ऐसे करना है वैसे करना है, हम लोग लौट के आ गए।
तो अब देखिए, यहाँ पे रंगदारी भी चल रही है और सुचारू ढंग से कोई काम नहीं हो रहा है।
कोई कहला हम नहीं।
हालांकि यहाँ के जो ग्रामीण हैं सरकार से मदद के लिए लगातार अपील कर रहे हैं। सरकार लगातार योजनाएं भी चला रही है, लेकिन उस योजनाओं का लाभ ज़मीनी स्तर पर कितना प्रतिशत मिल रहा है आप लोग देख सकते हैं। चाचा, आपके वार्ड में पानी आ रहा है?
ना।
ये कौन सा गांव है?
ये हरिहरपुर भूसाव है।
वार्ड नंबर कितना है?
बारह।
कितने दिनों से पानी नहीं आ रहा है?
एक महीना से।
कितनी परेशानियां हो रही हैं?
ये देखो पानी सामने तो चला रहे हैं चलता है पानी नहीं निकलता है।
सरकार से क्या मांग करिएगा?
पानी मांगे।
चाचा, हमको बताइए कि आ, कौन सा वार्ड है ये?
बारह नंबर।
क्या नाम है आपका?
दूधनाथ कुंवर।
और यहाँ की जो नल जल की स्थिति है क्या है आपके वार्ड में?
बहुत ख़राब है पानी कहाँ आ रहा है?
कितने दिनों से नहीं आ रहा है?
दस पंद्रह रोज़ हो गया।
और इस पर आप लोगों ने कुछ कंप्लेन किया?
कोई कंप्लेन लेने वाला है ही नहीं यहाँ पे।
मतलब कि कोई कंप्लेन लेने वाला ही नहीं है।
कोई सुनने वाला रहो तब ना कंप्लेन करता।
इससे क्या क्या परेशानियाँ होती हैं?
बहुत परेशानी है। किसी के
मतलब हाँ बताइए।
पानी आदमी को स्वच्छ पानी मिलता नहीं है। वो पीने के लिए सरकार इतना पैसा खर्चा करके रखा है। लेकिन तभी भी वो जो बनाने वाला है उसको देख रेख बढ़िया से नहीं कर रहा है। पानी जब मोटर ख़राब होता है, कभी कुछ होता है, कोई सुनता ही नहीं है।
सरकार से क्या मांग करिएगा आप लोग?
सरकार से मांग है कि वो उसको बढ़िया से अच्छा से जल्दी चालू करवाए उसको।
यह यहाँ पे कुछ और भी ग्रामीण मौजूद हैं, उन लोगों से भी हम जानकारी लेंगे और जानेंगे कि यहाँ की नल जल की स्थिति जो है वो क्या है। क्या दिक्कत है? आपके वार्ड में पानी आता है? अभी पानी आ रहा है?
पानी पानी कहाँ होता?
कितने दिनों से नहीं आ रहा है?
पंद्रह दिन हो गया।
पंद्रह दिन हो गया।
हाँ पानी कहाँ होता?
कितना परेशानी हो रही है इससे?
परेशानी तो बढ़ले बा बाकी कल ना रही तो खैको ना होई तो नहैबो ना करी लोग कलवा ना रही तो
सरकार से क्या मांग करिएगा?
का मांगी पानी देस दोसर का मांगी का दी है पैसा वैसा देते नहीं कर खाए के। हम्म? हमनी के पैसा गरीब बन से तो मिलते नहीं खे आ जकरा ना मिले के ओकरा मिल जाता दोसर का मांगी आ बेटा भतार हमरा नहीं खे तब परमीने नु आ चाहे सरकार हमनी के बेटा भतार बा दोसर के बा।
आवास योजना वाला।
हम्म?
जो यहाँ के ग्रामीण हैं, सरकार से लगातार ये लोग अपील भी कर रहे हैं, सरकार लगातार योजनाएं भी चला रही है, लेकिन अब सवाल यह उठता है कि उस योजनाओं का लाभ यहाँ पूरी तरह पहुँच पा पहुँच क्यों नहीं पा रहा है? आखिर इसका जिम्मेदार कौन है? इस घोटाले की जिम्मेदार कौन है? उस पर कार्रवाई हो भी पाएगी कि नहीं? गर्मी अपने चरम सीमा पर है और ऐसे में यहाँ के ग्रामीण हैंड पंप का दूषित पानी पीने के लिए, पेयजल के लिए एकमात्र साधन बना हुआ है। ऐसे में ये लोग करे भी तो क्या करें, कहाँ जाए, क्या किससे कहे? भोजपुरी में एक कहावत है कि अपन हारल और मेहरी से मारल लोग कही भी तो केकरा से कही। जैसे कि यहाँ के ग्रामीण ही तो ऐसे वार्ड का चुनाव करते हैं ना, जो अपनी जीत के बाद अपनी जिम्मेदारियां भूल जाता है कि बस जीतना है, उसके बाद करना क्या है उसको खुद नहीं मालूम होता है। फिलहाल इस खबरों में इतना ही, मिलेंगे हम आपसे आगे की खबरों में ऐसी ही छोटी बड़ी खामियों को दिखाते रहेंगे। और अंत में आपसे एक गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि यह वीडियो बिहार सरकार के अधिकारियों तक पहुंचे और वो अधिकारी इस नल जल की स्थिति में सुधार करने की कोशिश कर पाए। और हम इस तरह की छोटी बड़ी खामियों को दिखाते रहेंगे और उसमें सुधार करने की कोशिश भी करते रहेंगे। अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो आप कमेंट बॉक्स में आपके भी वार्ड में ऐसी गड़बड़ियाँ हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। मैं Aryan24news के साथ रंजनी सांडिल्य, छपरा। जय हिंद।